चाय की छन्नी और टिश्यू पेपर का ऐसा इस्तेमाल आपके किचन में होगा कि आप जो है हैरान हो जाएंगे, दंग हो जाएंगे, दंग हो रह जाएंगे देख के कि काश ये हमें पहले पता होता और क्या ये इतना अच्छे से काम करता है टिश्यू पेपर और चाय की छन्नी। साथ ही साथ आपको देखने को मिलेगी कुछ ऐसी टिप्स जिससे आपकी कुकिंग जो है इन्हेंस होगी और बहुत अच्छे आप कुक बन जाएंगे। और साथ में जो है आपको देने वाली हूँ सोयाबीन से रिलेटेड टिप्स, क्योंकि मानसून में जो है सोयाबीन में हो सकते हैं कीड़े, तो आप किस तरह से उसे देख के खाएं ताकि इसमें कीड़े अगर हों तो आपको नज़र आ जाए और आप इसे ना यूज़ करें, ना खाएं। और बरसात में हो जाता है मसला कपड़े सुखाने का, तो उसका भी आपको मैं जो है सॉल्यूशन देने वाली हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो इन दोनों इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है कि बारिश का पानी बहुत ज़्यादा भरा रहता है, तो जब भी बारिश हो ना तो बारिश के पानी को थोड़ा सा ना आप किसी बॉटल में अगर रख सकते हैं तो रख लीजिएगा, क्योंकि ये पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर जो पौधा मर रहा हो ना तो उस पौधे को ना बरसात में ला के रख दे और ये जो बारिश का पानी अगर आप किसी बर्तन में इकट्ठा करें तो उसे बोतल में रखें। जब आपका पौधा बहुत ख़राब हो रहा हो तो वो पानी दीजिएगा तो पौधा बिल्कुल हरा भरा हो जाएगा। I hope आपको मेरी ये टिप्स पसंद आई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो जब भी हम वेज बिरयानी या वेज पुलाव वगैरह बनाते हैं तो उसमें पनीर अगर हम बिना फ्राई करे डाल देते हैं तो वो ना टूटने लग जाता है। तो अगर टूटे ना तो उसके लिए हमें क्या करना है, पनीर के छोटे छोटे पीसेस कर लेने हैं और जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ सेम उस तरह से और इतना ही इसे फ्राई कर लेना है। तो जिससे क्या होगा ना कि आपकी वेज बिरयानी में ना पनीर जो है बिल्कुल साबुत रहेगा, टूटेगा नहीं। और ये टिप्स ना बहुत कमाल की है, इसे आजमा के देखिएगा क्योंकि खुद मेरी आजमाई हुई टिप है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आपकी कुकिंग और अच्छी हो सके। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ जो कि सोयाबीन से रिलेटेड है। तो देखिए मानसून है और मानसून में क्या होता है ना, दुकानों में पुराना सोयाबीन होता है और दुकानदार हमें ऐसे ही दे देता है और हम कैसे पता करें कि ये सोयाबीन जो है पुराना है या इसमें कीड़े हैं या अच्छा है या नहीं। तो इसके लिए आपने क्या करना है ना, जब भी इसे बनाएं पहले गर्म पानी कर ले, उसमें इसे अच्छे से देखिए इस तरह से आपने भिगो देना है, जिससे क्या होना है बहुत जल्दी सॉफ्ट भी होने लग जाएगा, जिससे आपका टाइम भी बचेगा अगर आपको जल्दी सोयाबीन बनाने की। तो अब इसमें अच्छे से पानी देखिए भर चुका है और मैं इसे अच्छे से निचोड़ूंगी और इस स्टेज पे आपको पता चलेगा कि सोयाबीन में कीड़े हैं कि नहीं। अगर होंगे तो वो ना दिखेंगे आपको काले काले से। और ये देखिए सोयाबीन बिल्कुल अच्छा है, इसमें कोई कीड़े नहीं है। तो बरसात के मौसम में ना हमें अपने पेट का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इस टाइम जो है हमारा डाइजेशन सिस्टम है ना थोड़ा स्लो हो जाता है, तो इसलिए हेल्दी खाएं, अच्छा खाएं और स्वस्थ और मस्त रहें। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो देखिए जब भी हम जो है वेज पुलाव या वेज बिरयानी बनाते हैं ना, अगर आपका भी जो है वेज बिरयानी चिपचिपी सी हो जाती है, पानी ज़्यादा डल जाता है, तो एक तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ जिससे ना कभी भी ना आपका जो है वेज पुलाव या वेज बिरयानी कभी भी ख़राब नहीं होगी, चिपचिपी नहीं बनेगी। तो देखिए मैंने बिल्कुल भी किसी चीज़ से पानी नापा नहीं है, मैं सिर्फ ऐसे ही डाल देती हूँ और मैं आपके साथ ट्रिक शेयर करने वाली हूँ। ये ट्रिक जो है मेरी मम्मी की बताई हुई ट्रिक है। तो देखिए उंगली से मैं इतना नाप लेती हूँ, पानी इतना है तो मतलब बिल्कुल ठीक है।
और ये पानी देखिए बिल्कुल इनफ होगा इसके लिए, बिल्कुल भी ना ज़्यादा होगा ना कम होगा। और इस स्टेज पे आपने इसमें नमक चेक कर लें, नमक कम लग रहा था तो मैंने डाल दिया, तो आप भी इस तरह से चेक कर लें तो आपको बिल्कुल भी बाद में मुश्किल नहीं होगी कि ये फीका है या कुछ है। और अब मेरे को थोड़ा पानी कम लग रहा था तो मैंने डाल लिया। जितना मैंने आपको बताया ना, उंगली के हिसाब से, अपनी फिंगर के हिसाब से डालें। और अब इसको बंद कर देंगे। और अभी मैं आपके साथ एक टिप और शेयर कर देती हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आपके वेज बिरयानी बहुत टेस्टी हो और अच्छी सी बने, अच्छी सी खुशबू आए, तो एक इंग्रेडिएंट इसमें ऐसा ऐड करेंगे जिससे ना इसका जो है रंगत निखर जाएगी और खिले खिले चावल बनेंगे और जो है खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। तो एक चम्मच आपने क्या करना है ना, वन टेबल स्पून घी डाल देना इसमें, देसी घी, और बस इसे मिला देंगे और इसको जो है ढक देंगे, कुकर का ढक्कन लगा देंगे और सीटी आने देंगे। और फिर मैं आपको दिखाऊंगी खोल के कि कितने खिले खिले ना ये हमारी जो है वेज बिरयानी बन के तैयार हुई है। तो वेज बिरयानी तो मतलब कि इसमें मैंने वेजेस तो डाली नहीं है, बस सोयाबीन, आलू और पनीर डाला है, जो कि ये सब तीनों चीज़ें बच्चे खा लेते हैं, तो इसलिए सिर्फ यही डाला है मैंने। तो देखिए चावल बिल्कुल खिले खिले, एक भी चिपका हुआ नहीं है और बहुत टेस्टी बन के तैयार हुई थी। इस तरह से आप भी बनाइएगा, आपको भी ना बहुत ज़्यादा पसंद आएगी इंशाल्लाह। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो देखिए बारिश इतनी ज़्यादा आ रही है ना इन दिनों की कपड़े सुखाने की बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है। तो ऐसे में आप क्या करें कि ना बारिश के, बारिश को एंजॉय भी करें और कपड़े भी सुखाएं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, बने रहिएगा, पूरा एंड तक देखिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। तो देखिए इस तरह के स्टैंड है ना मार्केट में मिल रहे हैं जो बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होते और जो है ठीक ठाक रेंज में आपको जो है वन थाउजेंड के जो है रेंज में आपको स्टैंड मिल जाते हैं और ये फोल्डेबल होते हैं, मतलब कि इसको फोल्ड कर सकते हैं आप और बहुत कम स्पेस में ना आप इसे घर में रख सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से ना इसमें आप कपड़े सुखा लें। तो जब रात का टाइम था ना तो मैंने जो है ये गीले कपड़े जो है, जो है इधर रख दिए थे मैंने इस स्टैंड पे, और सुबह तक है ना ये कपड़े मैंने फ़ैन भी नहीं ऑन करा था ड्राइंग रूम का, और जो है कपड़े जो है अच्छे से ड्राई हो गए थे, सूख गए थे और सुबह बस हमने फोल्ड कर लिया था। तो देखिए यहाँ पे ये इसको ना इस तरह से जो है रखने के लिए है। अब ये देखिए इसको हटाएंगे, नीचे इसकी रिंग कर देंगे तो फिर ये देखिए स्टैंड जो इस तरह से फोल्ड होता है। और भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि और भी बिल्कुल ही छोटा सा हो जाता है, तो बहुत कम स्पेस लेता है। तो बरसात के मौसम में ना ये जो है कपड़े सुखाने वाला स्टैंड मेरे बहुत ज़्यादा काम आता है, तो मैं इसे संभाल के रखती हूँ और बरसात के मौसम में ही यूज़ करती हूँ। तो I hope आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लगा होगा। बस इसमें थोड़े पैसे लगे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा तो नहीं, वन थाउजेंड तो देखिए हम लोग खर्च कर ही सकते हैं इसके ऊपर, क्योंकि इसका बहुत अच्छा यूज़ जो है हो जाता है और स्पेस भी कम लेता है। तो आप देखिए इस तरह से इसे रख सकते हैं। I hope आपको मेरा ये आइडिया पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो उसे वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। तो देख लीजिए ये आ गया हमारे kitchen में जो है टिश्यू पेपर और चाय की छन्नी। तो इससे हम क्या करने वाले हैं आपको दिखा देती हूँ मैं।
अगर आपने मेरा वीडियो जो है पूरा देखा ना तो आपको बहुत जो है हेल्पफुल से टिप्स मिलेंगे। तो यहाँ देखिए ये जो है हमने इसमें पकौड़े जो है फ्राई करे थे, क्योंकि बारिश का मौसम है तो पकौड़े तो बनेंगे ही बनेंगे, लेकिन जो है पकौड़े तो बन जाते हैं, तेल फिर जो है इस तरह से हो जाता है। इसमें छोटे छोटे से ना बेसन के पार्टिकल्स हो जाते हैं और तेल जो है काला सा पड़ने लगता है। तो इस तेल को साफ़ करने के लिए ना आप क्या कर सकते हैं ना, देखिए इस तरह से ना टिश्यू में जो है तेल को छान सकते हैं, जिससे ना इसके जो काले काले से जो है ना बेसन जो जल चुका है वो ना अलग आ जाएगा, तेल अलग आ जाएगा और जिससे तेल बिल्कुल साफ़ आपका हो जाएगा और फिर आप इसे अगेन कुकिंग में यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल देखिए किस तरह से तेल, ये देखिए आप इसे और ऐसा करके प्रेस करेंगे, दबाएंगे तो बिल्कुल आराम से जो है ये ऑयल सेपरेट हो जाएगा। ये देखिए बहुत आस-, आसानी से जो है निकल जाता है। बस इसमें मुझे ऐसा लगता है कि ना हाथ थोड़े से ना मैसी हो जाते हैं, लेकिन ऑयल जो है बहुत अच्छे से साफ़ सुथरा ऑयल आपको फिर जो है मिलेगा। ये देखिए टिश्यू में दिखाती हूँ मैं आपको, जो भी काला काला जो था ना वो जो है अलग हो गया, तेल बिल्कुल हमारा साफ़ सुथरा अलग हो गया। मैं आपको तेल भी दिखा देती हूँ कि कितना साफ़ है, बिल्कुल एक टुकड़ा भी आपको एक तिनका भी नहीं मिलेगा बेसन का काला जला हुआ। और एक जो है और आइडिया मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि अगर आपको टिश्यू पेपर का आइडिया अगर अच्छा ना लगे कि मतलब थोड़ा मैसी है, हाथ हमारे ऑयल में जा रहे हैं, तो अगर आप चाहें तो मेरा ये दूसरा वाला आइडिया भी जो है, जो है इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कि यूज़ कर सकते हैं और उससे भी ना आपका जो है ऑयल है ना बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो मैं आपके साथ वो भी शेयर करती हूँ। तो देखिए दूसरी बार में मैंने क्या करा, टिश्यू को जो खोल के और फिर छाना है, तो इससे ना और अच्छे से जो है तेल छन गया और थोड़ा टाइम भी कम लगा है। तो एक तो ये तरीका हो गया और एक तरीका और मैं आपके साथ जो है शेयर करूँगी जिसमें हमें कुछ नहीं करना, बस जो है छन्नी को जो है इसमें हमें रख लेना है, जिसमें भी आपने ये देखिए तेल बिल्कुल साफ़ है। अब देखिए छन्नी को आपने जो है मैं आपको दिखाती हूँ, छन्नी को हम इस तरह से रखेंगे और जिस कढ़ाई में हमारा ऑयल है ना फ्राई करा हुआ यूज़ करा हुआ उसे देखिए इस तरह से कर लेंगे। तो क्या होगा ना, जो भी काला काला मोटा मोटा जो भी है ना भुना हुआ बेसन हो या प्याज हो वो सब ऊपर छन जाएगा, तेल नीचे चला जाएगा और जो भी वेस्टेज जो हमें फेंकना है वो ऊपर आ जाएगा। तो देखिए कि ये तरीका भी आपको कौन सा तरीका मेरा पसंद आया वो मुझे कमेंट करके बताइएगा और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप लोग वीडियो तो देखते हैं, पसंद भी करते हैं वीडियो, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका एक एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। तो दीजिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।